Corona वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए महाराष्ट्र सरकार ने दिल्ली, राजस्थान, गुजरात और गोवा से यात्रा कर राज्य में पहुंचने वाले लोगों के लिए कोविड 19 की आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट दिखाना जरूरी कर दिया है। ऐसे में महाराष्ट्र में एंट्री तभी मिलेगी जब इन राज्य के लोगों के पास नेगेटिव रिपोर्ट रहेगी। बता दें कि महाराष्ट्र सरकार ने यह फैसला राजधानी दिल्ली समेत इन राज्यों में कोरोना वायरस के बढ़ते केसों को ध्यान में रखते हुए लिया है। सरकार की ओर से इस संबंध में पूरी गाइडलाइन जारी की जाएगी। महाराष्ट्र सरकार की ओर से जारी दिशा निर्देश में कहा गया है कि दिल्ली, राजस्थान, गुजरात और गोवा से राज्य में आने वाले लोगों की कोविड 19 लक्षणों के लिए जांच करेंगी और जिनमें लक्षण नहीं होंगे केवल उन्हें ही प्रवेश की अनुमति दी जाएगी। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने रविवार को राज्य के लोगों से कोविड 19 के विरुद्ध अपनी सावधानियां कम नहीं करने तथा दूसरे लॉकडाउन से बचने के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा नियमों का कड़ाई से पालन करने की अपील की। उन्होंने कहा कि वैसे उन्हें रात का कर्फ्यू लगाने की सलाह दी गई है, लेकिन वह नहीं मानते कि ऐसी पाबंदियों को लागू कर कुछ भी हासिल किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन की शर्तों में ढील देने का मतलब यह नहीं है कि महामारी चली गई, इसलिए लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। एक वेबकास्ट के दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि वैसे तो बड़े पैमाने पर लोग कोविड 19 सुरक्षा नियमों का पालन कर रहे हैं, लेकिन अब भी कई अन्य मास्क लगाने के निर्देश का पालन नहीं कर रहे हैं और भीड़-भाड़ वाली जगह पर घूम रहे हैं। उन्होंने कहा था कि दिल्ली में तेजी से बढ़ रहे मामले चिंता का विषय है और अहमदाबाद में तो कर्फ्यू भी लगाया गया। मैं दूसरा लॉकडाउन नहीं चाहता, लेकिन आपको भी स्थिति की गंभीरता समझनी चाहिए।
दिवाली के बाद में भारत के सभी राज्यों में कोरोना का संक्रमण बड़े तेजी से बढ़ रहा है। महाराष्ट्र में कोरोना का संक्रमण ज्यादा नहीं बढ़े, इसके लिए बहुत ही अहम ऐसा निर्णय लिया है। उसके तहत जो भी प्रवासी महाराष्ट्र में दिल्ली से आना चाहते हैं, गुजरात से आना चाहते हैं, राजस्थान से आना चाहते हैं या गोवा से आना चाहते हैं, ऐसे प्रवासी जो भी विमान सेवा से यहाँ पे आना चाहते हैं या बाय रोड आना चाहते हैं या बाय रेल आना चाहते हैं, ऐसे सभी प्रवासियों को 25 तारीख के बाद में महाराष्ट्र में प्रवेश करने के पहले आरटीपीसीआर का निगेटिव रिपोर्ट बताना पड़ेगा। जो प्रवासी आरटीपीसीआर का निगेटिव रिपोर्ट बताएंगे उन्हीं को महाराष्ट्र में प्रवेश दिया जाएगा।